हालो दोस्तों मैं हूँ सिय दिवया अगरवाल और आप देख रहे है टाक्स विदाउट टियर्स उमीद करती हूँ कि आपको मेरे चानल का कंटेंट अच्छा लगता होगा अगर दोस्तों अच्छा लगता है तो मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए साथ ही बने बेल आइक सब्सक्राइब करें दोस्तों जिसमें आपको बहुत सारे रेगिलर प्राक्टिकल यूसेज के कोर्स मिल जाएंगे चाहे जी एस्ट पॉर्टल पर रिटर्न फाइलिंगों जी एस्ट पॉर्टल के फ्री फीचर जो में रेगिलर यूसेज में काम आते हैं फिर उसके बाद आपका नोटिस के रिप्लाइ या ITC के कॉंसेट में जो चेंजेज और उसकी जो कॉंसेट चाहे प्राक्टिकल हुचे थेरिटिकल वो सारे कॉंसेट्स आपको मिल जाएंगे यहां पर अपार्ट फ्रॉन दाट दोस्तों अब जो आज का टॉपिक है वो यह है कि 47 GST कांसल म इतने सारे सर्किलर आए रोज में अभी कमेंट्स चेक करती हूं तो कमेंट्स में मुझे यह मिलता है कि मैं इतने सारे चेंजेज आ गये हैं क्या करें तो आप ही के लिए मैं हर एक इंडिविजुल टॉपिक पे शॉर्ट एंड सिंपल वीडियो में बनाती हूं ताकि आप इसले हम लोग बोलते थे ब्रैंडड और अन ब्रैंडड की फाइट थी तो कहीं ना कहीं लूप होल्स बहुत सा रहे थे तो उन सब चीज़ों करने के लिए गवर्मेंट ने चेंज किया कि जो भी फूट ग्रेंस हैं उन पर जो एक्जेंशन से आपको मिलेगी लेकिन अग ठीक है यह अमेंड करती है आपकी नोटिफिकेशन नंबर टू अबलीक 2017 को जो कि आपकी बेस नोटिफिकेशन है जो एक्जेंशन देती है इन केस ऑफ गुड्स अब मैंने बेस नोटिफिकेशन को मैं आपके सामने खोल भी लेती हो एक बारी यह देखे इसमें क्या लिख चीजों में यह अड कर दिया गया है प्री पाकेजन लेबल का टाग अब आप कहोगे कि इसका मीनिंग क्या है तो इसी नोटिफिकेशन में दोस्तों लास्ट में एक्स्प्रेशन अड करी गई है जिसमें कहा गया है एक्सप्रेशन प्रीपाकेज और लेबल का मतलब क्या ह जो define किया गया है clause L of section number 2 of legal metrology act यानि अब मैं legal metrology act को LMA की तरह denote करूंगे और मैं आपको कहूंगे कि section 2 के clause L में define किया गया है pre package commodity को अभी हम वो भी समझेंगे ठीक है where the package in which the commodity is prepacked and label securely affixed एक label आपके साथ लग जाता है उस product पे that is required to bear the declarations under the provisions of the legal metrology act and the rules made thereunder अब इसमें एक बार हम लोग इस act को देख लेते हैं act में अभी हम सिर्फ एक basic चीज़ देखेंगे कि जो यह बोलता है pre package and prepackage commodity इसका meaning क्या है क्योंकि अगर कोई भी मेरा ऐसा food grain जो इस category में fall कर गया उस पे मुझे exemption नहीं मिलेगी पहली concern इसका meaning क्या है वो commodity which without the purchaser being present यानि ग्रहक आपके सामने नहीं है but आपने क्या कर दिया एक packet बना दिया है चाहे वो packet sealed हो या ना हो so that the product contained therein it has a pre-determined quantity यानि एक fixed quantity उसमें present है और आपने ये packet बनाया है consumer के absence में अब चाहे वो sealed हो या नहीं हो हमें उससे कोई फरक नहीं पड़ता तो इस तरह के food grains जो ऐसे packets में होंगे उन पर exemption नहीं मिलेगी अब इसके अंदर ना बहुत सारे rules और हमें sections को थोड़ा सा समझना पड़ेगा तब ही हम इसकी पूरी बात को जो ये amendment है उसको हम समझ पाएंगे तो यहां पर मैंने वो सारे sections और रोल्स लिखे हैं देखें जो अभी मैंने पड़ा Legal Metrology Act के अंदर हमने section 2 का क्लॉजल पड़ा जिसमें हमने समझा कि pre-packaged commodity का मीनिंग क्या है अब इसी के अंदर एक section 18 आ जाता है जो आपको declarations की बात करता है क्योंकि अभी हमने क्या अब मैं इसको simple terms में आपको बताऊंगे ज्यादा complicate नहीं करूंगे मैं चीजों को इसमें simple यह बात कहीं गई है कि आपने कोई भी ऐसा packet बनाया उन food grains का जिस पे वो declarations लगी है अब वो declarations के लिए कुछ rules हैं हमारे पास rule no.3,4 and 6 इसको हम लोग देखेंगे बड़ इसमें यह देखेंगे कि यह rules लगेंगे किस पे सबसे पहली बात क्योंकि जब तक हमें यह नहीं पता होगा कि इसके exclusions क्या है क्या इस से excluded है तब तक हम इसको सही से नहीं समझ पाएंगे अब दोस्तो rule no.3 कहता है कि the provision of this chapter shall not apply chapter क्या है retail sale के लिए जो basically है इन्होंने क्या का packages of commodities containing the quantity of more than 25 kgs or 25 liters यानि 25 kilo या 25 liter से ओपर की कोई भी item आप pack करते हो यानि इतने क्या packaging बनाते हो तो वो by default out हो गया इस से अगर अब हम इसको base notification से connect करते हैं तो मेरे वो food items जिसका packet मैंने बनाया पर वो packet 25 kilo से जादा है या 25 liter से जादा है तो मेरा by default वो इसमें fall ही नहीं करेगा और मे पहले चीज़ दूसरी चीज़ अब इन्होंने क्या कहा कि package commodity which is meant for industrial consumers and institutional consumers अगर industrial consumer है या institutional consumers है उनको अगर आप ऐसे packets बनाके दे रहे हो तो वो packages भी जो है जी इस पर वियू में नहीं आएंगे यानि उन पे भी GST नहीं लगेगा उस पे exemption लग जाएगे दो पॉइंट हमने clear क अब दोस्तों एक question यह आ रहा है कि wholesale में 25 kg की quantity अब जाद हो जाती है अब हमारे पास wholesale में भी यह declarations आते हैं तो wholesale वाला element में अभी थोड़ी देर में लेती हो आपके साथ इसके बाद rule number 4 and 6 deal करता है कि pre-package item पे क्या-क्या आपको declarations वगरा देनी पड़ती है तो इसको simple terms में आप कोई भी चीज़ purchase करते हो कोई भी food item आप देखते होगे packets में जो आता है वो लिखा होते है कि किसने manufacture किया, किसने pack किया, क्या quantity है, क्या description of goods है, किस दिन manufacture हुआ, क्या उसकी expiry rate है, क्या MRP है, etc. तो इस तरह की declaration यानि यह एक label जब लग जाता है और अगर वो इन conditions को fulfill करत है, तभी उस पे GST लगेगा, otherwise GST नहीं लगेगा. दूसरी चीज़, अब जो हम wholesale की बात करते हैं, तो wholesale के case में हमें wholesale की definition तो समझनी पड़ेगी, क्योंकि declarations on wholesale packages तभी लगेगे, जब आब वो wholesale की term को समझोगे, wholesale package तो होना चाहिए हो, उसके लिए क्या it means a number of the retail packages, बहुत सा wholesale package मानेंगे, otherwise हम उसको wholesale package ही नहीं मानने वाले हैं, तो अगर quantity 25 kg से ज़्यादा है एक packet में, तो हम उसको wholesale package की category में नहीं डालेंगे, क्योंकि वो multiple retail packages नहीं हैं, but हाँ, इसमें एक-एक issue आजाता है, ये बोलता है कि अगर intermediary को आपने bulk में दिया, and then he makes that particular bulk quantity, उसको वो bifurcate क कि इसमें आपका wholesale वाले rules attract होएंगे और GST attract हो जाएगा, but normal terms में जब भी हम अच्छे brands के, या अच्छे basically जो products आते हैं, food grains को लेके, या curd, basically milk products को लेके देखते हैं हम लोग, तो ऐसे situation में आप imagine कीजे, Tata Tea, एक बड़ा packet देके, उसमें intermediary को कहें कि आप छोटे-छोटे packets बन लेंगे क्या, आप नहीं लेंगे, तो ऐसे में उसकी कहीं न कहीं एक जो original है, कि originality, genuineness, उसकी जो है, adulteration होने की chances बहुत जादा हो जाते हैं, originality उसकी खतम हो जाती, तो ऐसी situation अगर रहती है, तो definitely GST आएगे, otherwise GST नहीं आएगी, तो अब simple, अगर हम इसको कर देते हैं, बहुत simple सी चीज आजाती है, कि पहली चीज, आप pre-package और उसमें आते हैं हम लोग अगर, तो मैं इसको आपको छोटा सा एक flow chart आपको बना के दे जाती हूँ, कि देखिये, कोई भी जो आपके food grains है, ठीक है, food grains, अगर हमारी plain packing है, उसमें हमने कोई labeling, कोई declarations, etc. नहीं कर र जाएगा, पहली चीज, दूसरी चीज, अब जो इसमें ध्यान देने वाली है, वो आजाती है, कि अगर वो मेरे section 2 clause L में, LMA Act में fall करता है, यानि pre-package commodity की definition में fall करता है, तो उसमें GST लग जाएगा, पर GST कब नहीं लगेगा, इसके अंदर भी अब exclusion आ जाती है, अगर इसकेट 25 किलो या 25 लीटर से जाधा हो जाता है, तो GST नहीं आएगा, इंस्टिटिऊशनल बायर्स अगर आजाते हैं, तो भी नहीं आएगा, ठीक है, इंस्टिऊशनल बायर्स अगर आ जाते हैं जो हमने अभी पढ़ा, तो भी GST नहीं आएगा, अब आपको GST लाने के ले क्या देखना पड़ेगा कि भाई वो मेरी declarations जो है उसको fulfill करें कि declaration होनी चाहिए quantity etc. labeling पूरी होने चाहिए तब ही आपके ओपर food grains के case में pre package and labeled की category में GST आएगा अब छोटे से example में अगर हम लोग ले लेते हैं कि कोई भी packet अगर मेरा बना हुआ है से suppose वो 10 kg के packet है properly labeled है proper declarations है तो बिल्कुल जी GST लगेगा यही अगर मैं packet size suppose कि जी 30 kg कर देती हूं तो मेरा GST नहीं आएगा यही institutional buyers को हम लोग कर देते हैं तो भी GST नहीं आएगा अब इसके अंदर एक छोटा सा point दोस्तों यही है जो इसको अगर हम simple और summarize कर लें कि up to 25 kg and then एक आपका आजाता है greater than more than 25 kg अब इसमें अगर वो आपका basically labeled है चीक है यह basically अगर मैं कहूं package है proper as per LMA चीक है packaging हो रखी है proper packets यानि अगर हम इसको बोलते packets की तो और पर हमारे बने हुए हैं तो आपका यहां पर GST attract हो जाएगा और यहां पर GST attract नहीं होगा यह अगर plain packets है plain packages है plain bags है ठीक है जिसमें यह conditions follow नहीं होती है जिस पर यह condition applicable नहीं होती तो ना इस case में GST आएगा नहीं इस case में GST आएगा I hope अब जो यह food grains को लेकर हमें doubt है चाहे 25 kg से जादा है कम है wholesale में नहीं है यह packed है यह plain bags में है वो मैंने आपको clear किया होगा कोई भी और डाउट है तो you can you're most welcome to write down all your issues and comments in the comment box I will take it up in the next videos for sure thank you so much friends and have a nice day